जय हिंद दोस्तों। दोस्तों बहुत सारे भाइयों कमेंट कर रहे थे कि सर SSC gd के थ्रू अगर हमारा सिलेक्शन होता है तो कितना पेमेंट मिलता है, ट्रेनिंग में कितना मिलता है, ट्रेनिंग के बाद कितना मिलता है, प्रमोशन कैसे होता है, B S F, C R P F, S S B, I T B P, N I A में कितना पेमेंट मिलता है और ये टी ए डी ए क्या होता है। तो इन सारे सवालों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको सिर्फ एक काम करना है, वीडियो पूरी देखना है, लाइक सब्सक्राइब नहीं किया फिर भी चलेगा, लेकिन वीडियो पूरी देखनी है। और आपका अगर कोई भी सवाल है, कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हो, लेकिन वीडियो देखने के बाद पूछ लेना, ठीक है। तो मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से ज़रूर कर दूंगा। तो आज की वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीडियो शुरू करते हैं। तो यह है आपका पूरा ट्रेनिंग में जो आपका पेमेंट मिलेगा वो पूरा डिटेल। बेसिक पेमेंट आपका होता है इक्कीस हज़ार सात सौ। आप जब ट्रेनिंग के लिए ज्वाइन हो जाते हो तब आपको आप फर्स्ट दो तीन दिन काट लेते हैं, उसके बाद से आपका पेमेंट शुरू हो जाता है ट्रेनिंग में, ठीक है। तो बेसिक पेमेंट आपका होता है इक्कीस हज़ार सात सौ। उसके साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ जाती है, जैसे कि वॉशिंग अलाउंस मिलता है आपको नब्बे रुपये और राशन अलाउंस मिलता है आपको तीन हज़ार तैंतीस रुपये, ठीक है। तो ये टोटल मिला के चौबीस हज़ार आठ सौ रुपये बनता है। और तो और जब आपका ट्रेनिंग ख़त्म हो जाता है उसके बाद आपका पेमेंट ये होता है, ठीक है। आफ्टर ट्रेनिंग में आपका पेमेंट क्या होता है, बेसिक पेमेंट इक्कीस हज़ार सात सौ तो मैंने आपको बोला। उसके साथ देखिए ड्रेसेंस अलाउंस मिलता है सेवन परसेंट, जिसके आपका पंद्रह सौ रुपये बनता है, राइट। दूसरा होता है आपका हाउस का अलाउंस, हाउस, ठीक है, उसका आठ परसेंट होता है, उसका सत्रह सौ रुपये बनता है, ठीक है। ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है अठारह सौ रुपये। फिर वॉशिंग अलाउंस मिलता है आपका नब्बे रुपये। और एक होता है डिस-, डिस्टेंस अलाउंस, ठीक है, डिस्टेंस अलाउंस मैं वो भी आपको समझ। तो ये जो सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई, इसका टोटल बनता है छब्बीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस रुपये, ठीक है। इसके साथ डिस्टेंस अलाउंस भी जुड़ता है। तो ये है डिस्टेंस अलाउंस डी ए, ठीक है, जिसका सेवन परसेंट बनता है। और टोटल मिला के आपका जो बनता है पूरा पेमेंट वो होता पच्चीस हज़ार के आसपास, ठीक है। सॉरी पच्चीस हज़ार नहीं, कम से कम अट्ठाईस हज़ार तक आपका पेमेंट जो पूरा बनता है। उसमें से आपका तकरीबन दो हज़ार के आसपास आपका काट लिया जाता है हर पेमेंट से, वो जो आपको बाद में जब आपका ड्यूटी ख़त्म हो जाता है उसके बाद आपको पे मिलता है, ठीक है। तो यही कुछ होता है जो जब आपका ट्रेनिंग शुरू हो, मतलब ट्रेनिंग ख़त्म हो जाता है उसके बाद आपको अट्ठाईस हज़ार से तीस हज़ार के आसपास आपका पेमेंट बनता है। और उसके साथ एक जो एरिया होता है, ठीक है, एरिया जैसे जम्मू कश्मीर में अगर आप ड्यूटी कर रहे हो तो आपका अठारह हज़ार अलग से बनता है, ठीक है। अगर आपका तीस हज़ार पेमेंट ऐसे ही बन रहा हो सब मिला के, डी ए टी ए वगैरह सब मिला के अगर आपका अट्ठाईस हज़ार पेमेंट बनता है तो उसके साथ आपका और अठारह हज़ार जुड़ जाता है अगर आप जम्मू कश्मीर में ड्यूटी कर रहे हो तो, ठीक है ना। और मतलब अगर एरिया वाइज होता है, लेकिन देखिए महाराष्ट्र में क्या है, अगर आप पुणे में ड्यूटी कर रहे हो, मुंबई में ड्यूटी कर रहे हो तो आपको एक रुपये भी नहीं मिलेगा ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि एरिया अगर जितना डेंजर एरिया होता है उसका उतना पेमेंट मिलता है। जैसे कि छत्तीसगढ़ हो गया, वहाँ पे भी अठारह हज़ार के आसपास कुछ मिलता है, ऐसा मुझे पता है। अ, लेकिन जम्मू कश्मीर का मुझे पता है कि अठारह हज़ार रुपये मिलता है, ठीक है। वो आपके पेमेंट के साथ वो जुड़ जाता है और एरिया जितना डेंजर होता है उसके अलाउंस आपको ज़्यादा मिलता है, ठीक है।
तो यही कुछ चीज़ें होती है। तो मैंने आपको सारी जानकारी दे दी कि कितना पेमेंट मिलता है ट्रेनिंग में, ट्रेनिंग के बाद कितना मिलता है। प्रमोशन देखिए, प्रमोशन की बात करूँ तो आपका जो जैसे आप समझ लीजिए अगर आपका ज्वाइनिंग 2020 में हो जाता है तो उसके कम से कम पाँच छः साल बाद आपका ऑटोमेटिक से पोस्ट बढ़ जाता है। कई कई मतलब देखिए एसएसबी में तो तीन चार साल बाद ही हो जाता है, लेकिन B S F C R P F वगैरह में थोड़ा टाइम लगता है, आठ आठ नौ नौ साल हो जाते हैं तब आपका प्रमोशन होता है। लेकिन एक दूसरी एक बहुत अच्छी बात होती है, एक डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होता है, ठीक है। डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम के थ्रू भी आपका पेमेंट बढ़ भी जाता है और आपका पोस्ट भी बढ़ जाता है, उसके अकॉर्डिंग आपका होता है, ठीक है। तो प्रमोशन की चीज़ें मैंने आपको बता दी, एक होता है डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम और एक होता है आपकी उम्र, आपकी जो सर्विस है उसके अकॉर्डिंग। लेकिन आपकी सर्विस में कोई भी ऐसी बुरी बात नहीं होनी चाहिए, मतलब आपका जो वहाँ पे आपको कोई सज़ा विज़ा नहीं मिलनी चाहिए, ठीक है। कुछ मतलब आपके साथ कुछ गलत नहीं होना चाहिए वहाँ पे, ठीक है। आपने किसी को मार दिया, किसी के साथ झगड़ा किया, आपके साथ आपके आपके ऊपर केस हो गया, ऐसी कोई चीज़ें अगर आपके साथ नहीं होती है तो आपको दो तीन साल बाद जो डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होता है उसमें आपको बैठने दिया जाता है। डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम देने दे सकते हो आप, लेकिन आप अगर आपको के साथ कुछ केस हुआ है, कुछ प्रॉब्लम हुई है तो आप उस डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम को भी नहीं दे सकते, राइट। अभी पीछे से अभी देखा होगा पंद्रह दिन पहले सीआरपीएफ का एक नोटिफिकेशन आया डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम का, सेम उसी तरह हर डिपार्टमेंट का एग्ज़ाम होता है, उसके थ्रू आपका पोस्ट बढ़ जाता है, राइट। तो देखिए यहाँ पे देख सकते हो आप, ठीक है, कांस्टेबल का नॉन गैजेट जो ऑफिसर होते हैं उनका पेमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। कांस्टेबल का तेईस हज़ार, हेड कांस्टेबल का सत्ताईस हज़ार, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का इकतीस हज़ार, सब इंस्पेक्टर का पैंतीस हज़ार, सब इंस्पेक्टर का इंस्पेक्टर का चालीस हज़ार और सूबेदार मेजर का पैंतालीस हज़ार। तो इनके साथ बहुत सारे जो टी ए डी ए अलाउंस वगैरह जुड़ते हैं ना, तो इनका पेमेंट बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, ठीक है। कांस्टेबल का ही तीस हज़ार के आसपास चला जाता है, राइट। तो सूबेदार मेजर तक तो आप सोच सकते हो कि कितना जाएगा, राइट। तो ये है डायरेक्टर जनरल तक का पेमेंट, ठीक। आपको सब कुछ दिख रहा है यहाँ पे, आप वीडियो पॉज करके देख लेना कि जो डायरेक्टर जी डी आई जी होता है, डी जी होता है, उनका कितना होता है, आप यहाँ पे देख लो, राइट। तो सारा मैंने जितना भी आपका कन्फ्यूज़न था, मैंने सारे आपके सवालों के जवाब दे दिए। आपको समझ में आए कि नहीं पता नहीं, लेकिन कमेंट्स में बता देना, ठीक है। अगर आप समझ गए होंगे तो, तो कमेंट्स में जय हिंद ज़रूर लिखना। और आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए मुझे ज़रूर से ज़रूर बताना, मैं आपको हंड्रेड परसेंट वीडियो बना दूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।